तो फिर अब आइए एक नज़र डालें मानव पूंजी निर्धारण के जो स्रोत हैं, किन किन स्रोतों को के आधार पर हम मानव पूंजी का निर्माण करेंगे। तो सबसे पहला ये कहता है कि शिक्षा पर व्यय किया जाए। सबसे पहले तो लोगों को शिक्षित किया जाए। लोगों, कई बार ऐसे होता है कि शिक्षित ना हो पाने के कारण सूचनाएँ उनको नहीं मिल पाती हैं, वो स्वयं का आकलन नहीं कर पाते हैं, किस फील्ड में वो खुद अपनी रुचि का, खुद उनके अंदर अंदर जो दक्षता है, खुद जो क्षमता है, उसको भी वो नहीं पहचान पाते हैं। शिक्षा ही एक ऐसा यहाँ पर मापदंड है, शिक्षा ही एक ऐसा कहना चाहिए कि एक ऐसा हथियार है जिसके द्वारा व्यक्ति खुद अपनी दक्षता, अपनी कुशलता को समझता है। जब एक बच्चा एक क्लास में रहता है, कई बच्चों के साथ कंपटीशन करता है, प्रति, प्रतिस्पर्धा करता है, तब जाके उसके अंदर की जो दक्षता है वो सबके सामने आती है। एक उदाहरण के तौर पर कुछ बच्चे क्लास में पेंटिंग बहुत अच्छी करते हैं। कई बच्चों को ये खुद भी नहीं पता रहता कि उनकी जो पेंटिंग की जो कला है वो बहुत अच्छी है, लेकिन एक 50 बच्चों की क्लास में जब वो सबके सब पेंटिंग करते हैं और एक दूसरे से कंपेयर करके देखते हैं, तब उनको समझ में आता है कि उनकी दक्षता किसमें है, उनको किस क्षेत्र में आगे बढ़ना है, कौन सा फील्ड उनको लेना है। तो सबसे पहले तो शिक्षित किया जाए, साथ में उनके स्वास्थ्य पर व्यय किया जाए। जैसे कि हमने पहले देखा कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क है, स्वस्थ है अगर व्यक्ति तो किसी कार्य को मन लगाकर करेगा। अब स्वास्थ्य ही एक ऐसा बिंदु आ जाता है जहां पर व्यक्तियों की जो कार्यकुशलता होती है, कार्य क्षमता होती है, वो कहीं ना कहीं उसका ह्रास होने लगता है। मैनेजमेंट सब्जेक्ट में भी हमने पढ़ा था कि व्यक्तियों के जो कार्य करने का समय है वो मानक होना चाहिए कि एक व्यक्ति किस उम्र का है, कितनी क्षमता का है, वो दिन भर में कितने घंटे काम करता है और कितने घंटे का उसको विश्राम देना चाहिए। काम करने के जो आ, समय है उसमें आ, लगातार वो कितने घंटे कार्य करे, कितने कितने घंटे के बाद उसको विश्राम लेना बहुत ज़रूरी है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो इसके अंतर्गत आती हैं, यानी कि स्वास्थ्यगत जो कार्य है वो इसके अंतर्गत किए जाएं। जिन भी श्रमिकों की योग्यता, कार्यकुशलता या दक्षता का विकास किया जाना हो, सबसे पहले उनके स्वास्थ्य को ठीक किया जाए। तीसरा बिंदु आता है कि कार्यस्थल पर प्रशिक्षण दिया जाए। जिस फील्ड में है, जिस कार्य को वो कर रहे हैं, उनको वहीं पर प्रशिक्षित किया जाए। आप देखते होंगे कि जब आप आईटीआई करके रेलवे में या किसी भी प्लांट में जाते हैं तो सबसे पहले जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उनको ट्रेनिंग पर रखा जाता है। छः महीने से बारह महीने, दो साल तक के उनके ट्रेनिंग पीरियड होते हैं। यानी किसी भी व्यक्ति को, किसी भी जो स्टूडेंट्स होते हैं वो डायरेक्ट आईटीआई करके किसी फील्ड में चले गए और जॉब करने लगे, ऐसा नहीं होता है।
उनको वो जहाँ पर वो कार्य करने जाते हैं, उस कार्य का जो कार्य क्षेत्र का जो माहौल होता है, वहाँ पर एग्जैक्टली जो उनको काम करना होता है, जिन लोगों के साथ उनको काम करना होता है, पहले उस पूरे माहौल में उनको प्रशिक्षित किया जाता है, उनको ट्रेनिंग दिया जाता है, जो कि उनका ट्रेनिंग पीरियड कहलाता है। तो कार्यस्थल पर प्रशिक्षण दिया जाना चाहिए। तो उसके बाद बात आती है कि स्थानांतरण की। कई बार इनकी दक्षता, इनकी क्षमता का विकास करने के लिए ट्रांसफ़र, स्थानांतरण भी करना पड़ता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो किसी अन्य फील्ड में दक्ष होते हैं, लेकिन उनके योग्य कार्य वहाँ पर उनको नहीं मिल पाता है, तो उनको ट्रांसफ़र करके दूसरी जगह जहाँ उनके योग्य कार्य होता है वहाँ उनको भेजना पड़ता है। जैसे एक प्लांट में हम देखते हैं कि बहुत सारे अलग-अलग योग्यता वाले व्यक्ति होते हैं, कुछ टेक्निकल फील्ड में होते हैं, कुछ एचआर डिपार्टमेंट में होते हैं, कुछ मार्केटिंग डिपार्टमेंट में होते हैं। तो जब इनकी योग्यता और दक्षता का पता चल जाता है तो इसके अकॉर्डिंग ये किस फील्ड में जाते हैं, किस प्लांट में, कहाँ पर मार्केटिंग का काम करना है, तो मार्केटिंग की दक्षता रखने वाले व्यक्ति को वहाँ भेज दिया जाता है और टेक्निकल फील्ड की दक्षता रखने वाले व्यक्ति को प्रोडक्शन यूनिट में जहाँ पर मशीनों से उसको कार्य करना है वहाँ भेज दिया जाता है। तो फॉर एग्जांपल इस तरह से अलग-अलग योग्यता रखने वाले व्यक्ति को अलग-अलग स्थान पर स्थानांतरित कर दिया जाता है। वैसे ही एक महत्वपूर्ण बिंदु आता है सूचना देना या सूचना पर व्यय करना। कई बार ऐसा होता है कि प्रशिक्षण बहुत सारे होते हैं, प्रशिक्षण के साथ-साथ में प्लेसमेंट कैंप भी बहुत सारे होते हैं, जिसे हम कहते हैं कि कई बार जब बच्चे जो इंजीनियरिंग के होते हैं या मेडिकल फील्ड के, बहुत सारे अलग-अलग फील्ड्स के होते हैं, और जब वो पढ़ाई अपनी पूरी कर रहे होते हैं तो पढ़ाई पूरी होने के दौरान ही प्लेसमेंट से उनका सिलेक्शन हो जाता है, कैंपस सिलेक्शन जिसे हम कहते हैं। तो ये सारी जो सूचनाएँ हैं वो उनको सही समय पर मिल पाए, कहाँ पर प्लेसमेंट कैंप का आयोजन किया जा रहा है, कहाँ पर प्रशिक्षण दिया जा रहा है, ये सारी सूचनाएँ सही समय पर जिन लोगों को हमको प्रशिक्षित करना है उनको मिल पाए, ये भी एक महत्वपूर्ण बिंदु है। ठीक इसी तरह हम देखते हैं कि जब आर्थिक समृद्धि की हम बात करते हैं, पूरे देश के परिप्रेक्ष्य में हम इसकी बात करें आर्थिक समृद्धि की, तो यहाँ पर जिस मानव पूंजी की हम बात करते हैं उसका क्या रोल है, क्या महत्व है, क्या इंपॉर्टेंस है। तो सबसे पहला महत्व यहाँ पर हम देखते हैं कि भौतिक पूंजी का कुशल उपयोग। हमने देखा कि भौतिक पूंजी और मानवीय पूंजी दोनों अलग-अलग हैं, दोनों को विकसित करना, दोनों को इकट्ठा करना जरूरी है, लेकिन भौतिक पूंजी का सही उपयोग तब तक नहीं हो सकता जब तक कि मानवीय पूंजी वहां पर ना हो। एक कुशल उत्पादक, एक कुशल श्रमिक, एक कुशल संगठनकर्ता, ये सब मिलकर जब काम करते हैं तभी वो उनके पास जो पूंजी है उसका वो सही उपयोग कर पाते हैं, नहीं तो कई बार पूंजी के दुरुपयोग की संभावना भी बनी रहती है।
दूसरा हम देखते हैं यहाँ पर कि पूंजी की उत्पादकता में वृद्धि होती है। यहाँ पर पूंजी से तात्पर्य भौतिक पूंजी है। ये जो उत्पादन की पूरी प्रक्रिया होती है ये कहीं ना कहीं पूंजी से प्रारंभ होती है और लास्ट में फिर पूंजी पर ख़त्म हो जाती है। एक साहसी जो होता है, उद्यमी जो होता है, एंटरप्रेन्योर जो होता है, वो अपने जो उत्पादन के साधन हैं उनको उनके प्रतिफल देने के बाद जो बचता है उसको वो पूंजी निर्माण के कार्य में लाता है, फिर से उत्पादन के कार्य में लगाता है। तो कहीं ना कहीं घूम फिर कर ये बात आती है कि मानव पूंजी के रूप में जिनको हम विनियोजित किए हैं, जिनको हम कार्य में लगाए हैं उत्पादन के पूरे कार्य में, वही लोग ऐसे व्यक्ति हैं जो भौतिक पूंजी के निर्माण में, भौतिक पूंजी की उत्पादकता में सहयोग देते हैं। साथ में एक बिंदु हम ये भी देखते हैं कि नव प्रवर्तन और नए जो आविष्कार होते हैं वो भी वही व्यक्ति करते हैं जिनके अंदर मानव पूंजी का निर्माण हो चुका होता है, मानव पूंजी का विकास हो, हो चुका होता है। ऐसे व्यक्ति जो समय-समय पर प्रशिक्षण प्राप्त करते हैं, समय-समय पर अपने आप को अपडेट करते हैं, अपने आप को समय की मांग के अनुरूप परिवर्तित कर लेते हैं, वही आगे चल के कोई नया इनोवेशन, नव प्रवर्तन या नया आविष्कार करने के योग्य बन पाते हैं। साथ ही साथ एक बिंदु यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि उत्पादन में वृद्धि होती है। बहुत सामान्य सी बात है कि अगर उत्पादन के जो सभी साधन हैं वो सभी के सभी साधन कार्यकुशल होंगे तो जाहिर सी बात है कि उत्पादन में तो वृद्धि होगी ही। ठीक इसी तरह से हम देखते हैं कि इससे ग्रामीण विकास और आर्थिक विकास को बल मिलता है। ओवरऑल अगर हम आर्थिक विकास की बात करें तो पूरे देश के परिप्रेक्ष्य में हम बात करते हैं, लेकिन इसको हम दो भागों में बांट कर देखते हैं। ग्रामीण विकास को अगर हम अलग करें तो हम देखते हैं कि गांवों में जो लोग हैं उनके अंदर बहुत सारी क्षमताएं, बहुत सारी दक्षताएं होती हैं, लेकिन उनको ज़रूरत होती है निखारने की, उभारने की, सामने लाने की, यानी उनको खुद को ये बताने की कि तुम्हारे अंदर ये दक्षता है, तो उनको एक सही प्लेटफॉर्म देना, उनका, उनके अंदर जो दक्षता है उसका विकास होता है। और ये सारे फैक्टर ऐसे हैं जो मिलकर पूरे देश के आर्थिक विकास का साधन बनते हैं। अब जब हम बात करते हैं मानव पूंजी के विकास की, तो सुनने में तो ये सारी चीज़ें, सारी प्रक्रियाएं बहुत आसान सी लगती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जब हम इस प्रक्रिया में आगे बढ़ते हैं तो बहुत सारी समस्याएं हमारे सामने आने लगती हैं। आइए उन सभी समस्याओं पर एक नज़र डालें जो वास्तव में मानव पूंजी के निर्माण की पूरी प्रक्रिया में आ सकती हैं। सबसे पहली समस्या तो आती है जनसंख्या में वृद्धि। हम बात करते हैं मानव को पहचानना, उसकी दक्षता का विकास करना और फिर जिस कार्य में वो दक्ष है उसको उस कार्य में नियोजित करना।
प्रशिक्षण देना और प्रशिक्षण के उपरांत नियोजित करना। लेकिन कई बार जनसंख्या इतनी अधिक होने से ढूंढना या पहचान लेना और फिर उनको प्रशिक्षण देना और सब के सब को किसी कार्य में नियोजित करना, ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी समस्या बन जाती है। दूसरा, यहाँ पर हम देखते हैं कि प्रतिभा पलायन, जब हम उनको प्रशिक्षित कर देते हैं, उनको योग्य कर देते हैं, तो यहाँ आप खुद भी देखते होंगे कि INDIA के ही जो स्टूडेंट्स हैं, जब वो बहुत अच्छी डॉक्टरी की पढ़ाई कर लेते हैं, मेडिकल की बहुत अच्छी पढ़ाई कर लेते हैं, टेक्निकल की जब वो इंजीनियरिंग की बहुत अच्छी पढ़ाई कर लेते हैं, तो वो जो एक्सपेक्ट करते हैं वो सैलरी जब उनको नहीं मिल पाती है तो वो विदेश की ओर जाने लगते हैं, विदेशों में जाने लगते हैं, पलायन करने लगते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है कि उनके एक्सपेक्टेशन के मुताबिक हम उनको अपने देश में प्लेटफॉर्म नहीं दे पाते। तो या इस क्षेत्र में भी कुछ काम करना होगा कि जो लोग इतने नॉलेज फुल हैं और इतना इतनी मेहनत करने के बाद अपने अंदर इतनी क्वालिटी को डेवलप कर रहे हैं, फिर उनकी प्रतिभा का पलायन हमारे देश से विदेशों में क्यों हो रहा है, क्यों उनकी सेवाएं हम अपने देश में नहीं ले पा रहे हैं, ये सोचना, इसका हल निकालना भी एक बहुत बड़ी समस्या है। तीसरा हम देखते हैं कि अपर्याप्त मानव शक्ति का नियोजन। कई बार प्रशिक्षित हम कर लेते हैं, योग्यता का विकास हम कर लेते हैं, लेकिन उतनी जो कर्मचारियों की जो डिमांड होती है उतनी नहीं होती है कि उन सभी प्रशिक्षित व्यक्तियों को कहीं ना कहीं नियोजित किया जा सके। कहीं ना कहीं जनसंख्या ही इसका एक महत्वपूर्ण कारण है, लेकिन इसे हम एक समस्या के रूप में देख सकते हैं कि प्रशिक्षित होने के बाद भी उनको कहीं ना कहीं नियोजित करना कठिन हो जाता है। वैसे ही हम बात करते हैं प्रशिक्षण की अपर्याप्तता की, तो आप भी देखे होंगे कि प्रशिक्षण के जो संस्थान होते हैं अलग-अलग तरह के, चाहे हम मैनेजमेंट से, मार्केटिंग से या टेक्निकल नॉलेज से रिलेटेड हो, जो ट्रेनिंग सेंटर होते हैं उनकी अपर्याप्तता है, वो भी बहुत कम है, तो सभी लोगों को प्रशिक्षण नहीं मिल पाता है। साथ में हम देखते हैं कि स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं भी आती हैं। स्वास्थ्य के संबंध में हमने पहले भी बात की, स्वास्थ्यगत समस्याएं एक ऐसी समस्याएं हैं जो चाहे आप कितना भी अच्छा प्रशिक्षण दे ले, कोई व्यक्ति कितना भी अच्छा नॉलेज उसको हो जाए, कितना भी योग्य हो जाए, लेकिन स्वास्थ्य अगर उसका हम नहीं सुधार पाए, नहीं ठीक कर पाए, तो उसके नॉलेज का कोई भी लाभ हम नहीं उठा पाते। तो स्वास्थ्यगत समस्या भी इस पूरी प्रक्रिया में एक बहुत बड़ी समस्या के रूप में सामने आती है। और साथ में हम देखते हैं कि सूचना का अभाव होना भी एक बहुत बड़ी समस्या है। जैसे कि हमने पहले भी देखा कि बहुत सारे प्रशिक्षण संस्थान होते हैं, सरकार समय-समय पर कैंप लगाकर भी प्रशिक्षण देती है, लेकिन कब ये कैंप लगेंगे, किनको शिक्षित किया जाना है, किनको प्रशिक्षण दिया जाना है, वास्तव में जिसको इसकी ज़रूरत होती है वहाँ तक वो सूचनाएं नहीं पहुँच पाती हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है।
ऐसी एक समस्या हम यहाँ पर देखते हैं कि निराशावादी दृष्टिकोण रहता है लोगों का। लोगों को लगता है कि जो मिल गया वो बहुत है, या मेरे अंदर कोई ऐसी दक्षता नहीं है जिसको विकसित किया जाए। तो इस तरह का जो निराशावादी जो दृष्टिकोण रहता है वो उनके क्षमता के विकास में बाधक बनता है। उसके बाद एक सबसे महत्वपूर्ण जो समस्या आती है वो है पूंजीगत समस्याएं। ये सारे जो कार्य हैं, जब हम बात करते हैं कि उनके, उनको शिक्षित किया जाए, उनके स्वास्थ्य पर ध्यान दिया जाए, उनके प्रशिक्षण की व्यवस्था की जाए, ये इन सभी कार्यों के लिए एक बड़ी मात्रा में पूंजी की ज़रूरत होती है जो कि पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध नहीं हो पाती है और फिर ये सारे जो कार्य, जो प्रक्रिया होती है वो अधूरी रह जाती है। तो ये तो रही इन कार्यकुशलता या दक्षता को निखारने यानी पूंजी निर्माण में जो समस्याएं आती हैं उनकी। अब हम बात करें कि वास्तव में जब हमने शिक्षा को सबसे पहले रखा कि शिक्षित होना चाहिए, उसके बाद हम देखें कि अब उसके अंदर कौन सी दक्षता विकसित हुई और फिर हम उसका विकास करें। तो बात तो सबसे पहले घूम फिर के आती है शिक्षा की। तो शिक्षा के बारे में अगर हम जानें तो हम देखते हैं कि शिक्षा यानी जिसे हम सीधे शब्दों में कहते हैं कि सीखने की एक प्रक्रिया, ज्ञान, नॉलेज लेना, सीखना। तो ये सारी चीज़ें शिक्षा के अंतर्गत जब आती हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो शिक्षा है इसको हम सीखना के अर्थ में प्रयुक्त कर सकते हैं, या हम कह सकते हैं कि एक सतत प्रक्रिया है। हमेशा जीवन भर एक व्यक्ति कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ, जन्म से लेकर मृत्यु तक कुछ ना कुछ वो सीखते रहता है। ये सतत प्रक्रिया है, लगातार चलती रहती है। और लेकिन इसके बारे में हम बात करें कि ये जब हम बात करें मानव पूंजी निर्माण की, तो रोजगारोन्मुखी होनी चाहिए, ऐसी होनी चाहिए जो केवल सैद्धांतिक ना हो। हमने कॉपी पेजेस पढ़ लिए, बुक 200-400 पेज के मोटी-मोटी किताबें पढ़ ली और उसके बाद अगली क्लास में गए और उसको भूल गए। आप चाहे मैथ्स में देखें, साइंस में देखें, कॉमर्स में देखें, बहुत सारे चैप्टर्स हम ऐसे पढ़ते हैं जिनको हम जीवन भर सोचते रह जाते हैं, इसका उपयोग कहाँ हुआ, व्यवहारिक जीवन में हमने कहाँ उसका उपयोग किया। जब हम फील्ड में गए, जब हम काम करने उतरे, तो उस चैप्टर का प्रयोग कहाँ हुआ जो हमने पढ़ा था। तो ये भी एक चीज़ देखना है कि जब हम मानव पूंजी निर्माण की बात करें तो हम शिक्षा के उस स्तर को हम देखें, जाने, किताबों में हम उन चीज़ों का समावेश करें जो एक व्यक्ति को, जो बच्चा है जब वो बड़ा हो तो उसके अंदर कार्यकुशलता विकसित हो जाए, किसी योग्यता, किसी दक्षता को लेकर वो बाहर निकले, बाहर निकलकर कम से कम वो अपना और अपने परिवार का जीवन यापन कर सके। अब अगर हम बात करें इसके महत्व की, तो शिक्षा के महत्व पर बहुत ज़्यादा कुछ भी समझना, समझना या समझाना मुझे नहीं लगता है कि बहुत ज़रूरी है, लेकिन अगर हम कुछ बिंदुओं के आधार पर इसको जानना चाहें तो एक तो बात हम ये देखते हैं कि शिक्षा से विज्ञान और प्रौद्योगिकी का विकास हुआ है। ये हम सबने जाना कि शिक्षित व्यक्ति जो होते हैं वो आगे चलकर बहुत सारे इन्वेंशन करते हैं, आविष्कार करते हैं, बहुत सारे टेक्निकल नॉलेज को वो डेवलप करते हैं।
दूसरा हम यहाँ पे देखते हैं कि नैतिक ज्ञान होता है। एक जो शिक्षित व्यक्ति है और एक जो अशिक्षित व्यक्ति है, उनके जो बिहेवियर्स होते हैं उनमें आप डिफरेंस देख सकते हैं कि किस तरह से अंतर होता है। तीसरा यहाँ पर हम देखते हैं कि मानवीय संसाधन का वो विकास करता है। एक जो शिक्षित व्यक्ति होता है, पढ़ा लिखा व्यक्ति जो होता है, वो मानव संसाधन के रूप में एक उत्पादन के कार्य में वो सहयोग करता है। इसी तरह हम देखते हैं कि प्राकृतिक संसाधन का अगर सही उपयोग करना है तो शिक्षित व्यक्ति के हाथ में वो होने चाहिए। कई बार हमको ये नॉलेज ही नहीं रहता है कि जो हमारे पास प्राकृतिक संसाधन हैं उनको हम कहाँ पर लगाएं, कहाँ किस तरह से हम उनका आ, उनका रूप परिवर्तन करके हम कैसे उसकी उपयोगिता को बढ़ाएं। तो ये सारी चीज़ जानने के लिए लोगों को शिक्षित होना ज़रूरी है। साथ में एक बिंदु हम ये भी देखते हैं कि शिक्षित व्यक्ति जो होता है वो आगे चलकर जब वो रोजगार प्राप्त करता है तो एक अच्छे जीवन स्तर को, उच्च जीवन स्तर को वो प्राप्त करता है। वो अपनी फैमिली को बहुत अच्छी सुख सुविधाएं देता है, खुद बहुत अच्छे से सुख सुविधाओं के साथ रहता है। और अगली एक महत्वपूर्ण बात करें तो पूरे देश के आर्थिक विकास में वो सहयोग करता है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो रोजगार प्राप्त करता है शिक्षा के द्वारा और देश के जो कि प्रति व्यक्ति आय के आधार पर राष्ट्रीय आय का जब हम मूल्यांकन करते हैं तो उसमें वो सहयोग करता है। ओवरऑल हम कह सकते हैं कि पूरे देश के आर्थिक विकास में वो सहयोग करता है। बात करें अगर हम शिक्षा के उद्देश्य की, तो क्या किन-किन उद्देश्यों को लेकर शिक्षा दी जानी चाहिए? एक तो सबसे महत्वपूर्ण बात है ज्ञान देना, नॉलेज, व्यक्ति के अंदर नॉलेज को, उसके अंदर ज्ञान को भरना, नॉलेज को डेवलप करना। दूसरा इसका उद्देश्य है समझ को विकसित करना। उम्र के अनुसार जो व्यक्ति की समझने की शक्ति होती है, सोचने की जो शक्ति होती है वो बढ़ती जाती है। आप देखते होंगे कि छोटे बच्चे का जो सिलेबस होता है उसकी उम्र के अकॉर्डिंग होता है, फिर जैसे जैसे वो बढ़ता है वैसे वैसे उसके विषय बढ़ते जाते हैं। विषय के अंदर जो पढ़ने की चीज़ें होती हैं, जिसे हम विषय सामग्री होती है, वो हम उसके अनुसार बदलते जाते हैं। तो शिक्षा जो होती है वो धीरे धीरे आयु के अनुसार एक बच्चे में समझ को विकसित करती जाती है, जिससे वो आगे चलकर एक क्षमतावान और योग्य व्यक्ति बनकर निकलता है। तीसरा इसका उद्देश्य होता है कि सीखने योग्य बनाना, यानी उसको इस काबिल बनाना कि वो किसी भी चीज़ को सीख सके, उसको ग्रहण कर सके, उसको समझ सके। साथ ही साथ इसका उद्देश्य यह है कि जीवन यापन की योग्यता, जैसे हमने बात कही, ऐसा नहीं कि किताबी ज्ञान प्राप्त कर लिया, पढ़ा और भूल गया, कहीं भी वो लाइफ में काम नहीं आया। लेकिन इस तरह का ज्ञान दिया जाना एक उद्देश्य होता है कि उसके अंदर जो जीवन जीने की योग्यता है, यानी इतनी कार्यकुशलता उसके अंदर विकसित हो कि कम से कम वो अच्छे से अपना जीवन यापन कर सके।
वैसे ही हम बात करते हैं यहाँ पर कि सामाजिक संबंधों की स्थापना, शिक्षित करके पढ़ा लिखा एक जो व्यक्ति होता है उस पर उससे एक्सपेक्टेशन तो रहती है कि कम से कम वो समाज में अपने जो संबंध होते हैं वो बहुत अच्छे से स्थापित करेगा। शांति, मेल मिलाप, मेल भाईचारा, इस तरह की भावनाओं को वो अपने अंदर विकसित करेगा। उसी तरह एक बिंदु ये भी आता है कि राष्ट्रीय आय में वो सहयोग देता है, जैसे कि हमने महत्व में भी देखा था, प्रति व्यक्ति आय के साथ साथ राष्ट्रीय आय का सीधा सीधा संबंध होता है और वही व्यक्ति जो राष्ट्रीय आय में सहयोग देता है वो कहीं ना कहीं देश, संपूर्ण देश की अगर हम आर्थिक विकास की बात करें तो उसमें वो सहयोग देता है। और राष्ट्रीय आय के साथ साथ हम ये कह सकते हैं कि देश के आर्थिक विकास में भी वो सहयोग देता है। मानव पूंजी निर्माण की इस पूरी प्रक्रिया में हमने देखा कि शिक्षा का कितना महत्वपूर्ण स्थान है। अब अगर हम बात करें शिक्षा के महत्व की, तो सबसे पहले हम भारत में शिक्षा के विकास पर एक नज़र डालें। भारत में शिक्षा के विकास के बारे में हम देखते हैं कि शिक्षा की जो पूरी प्रक्रिया है वो प्रारंभिक स्तर से शुरू होकर फिर वो उच्च स्तर तक जाती है और इसके साथ-साथ कई क्षेत्रों में विभाजित हो जाती है। आ, कभी तकनीकी क्षेत्रों में, चिकित्सा के क्षेत्रों में, प्रबंधकीय क्षेत्रों में, अन्य कई कई क्षेत्रों में फिर वो स्पेशलाइजेशंस के रूप में प्राप्त होती है। तो अगर हम बात करें प्रारंभिक शिक्षा की, तो आइए एक नज़र डालें प्रारंभिक शिक्षा की स्थिति की। इसके अंतर्गत 6 से 14 वर्ष तक के समूह के जो बच्चे हैं, जिन्हें हम पहली से आठवीं कक्षा के अंतर्गत पाते हैं, इनके बारे में बच्चों के अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था की गई। दूसरा इसके बारे में देखा गया कि 1950 से इक्यावन में प्रारंभिक और माध्यमिक स्कूलों की जो संख्या थी वो लगभग दो लाख अड़तीस हजार थी, जो कि बाद में बढ़कर लगभग बारह लाख छियानवे हजार के आसपास हो गई। तो प्रारंभिक शिक्षा के क्षेत्र में ये एक बहुत महत्वपूर्ण प्रयास था, बहुत अच्छी उपलब्धि रही। साथ में अगर इसके परिणाम को साक्षरता के रूप में देखा जाए तो साक्षरता की जो दर थी वो अठारह दशमलव तीन एक से बढ़कर लगभग तिहत्तर प्रतिशत हो गई। तो जहां पर एक और मानव पूंजी निर्माण में शिक्षा को महत्वपूर्ण माना गया, वहीं शिक्षा के अंतर्गत प्राथमिक शिक्षा के विकास के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण कार्य किए गए। अब अगर हम बात करें साक्षरता मिशन की, तो काफ़ी महत्वपूर्ण रहा, ये आप सभी जानते होंगे। साक्षरता मिशन, इसके अंतर्गत आ, सभी व्यक्ति को शिक्षित करने की एक तो योजना बनाई गई कि देश में आ, जो लोग हैं हर स्तर हर आयु वर्ग के, उनको शिक्षा प्रदान की जाए। आ, साथ ही साथ राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की इसके अंतर्गत स्थापना की गई कि पूरे देश को शिक्षित करना है, चाहे प्रारंभिक विद्यालय से हम शुरू करके उच्च स्तर तक ले जाएं, चाहे हम महिला शिक्षा की बात करें, चाहे हम प्रौढ़ शिक्षा की बात करें, लेकिन ओवरऑल जो मिशन है वो पूरे देश को, पूरे देश की साक्षरता को ध्यान में रखकर बनाया गया। इसके अंतर्गत ही साक्षर भारत के नाम से ये जो राष्ट्रीय साक्षरता मिशन था, बाद में इसी को मॉडिफाई करके, चेंज करके और फिर से साक्षर भारत मिशन के नाम से फिर से इसके जो अलग-अलग क्षेत्र थे उनमें व्यापक प्रयास किए गए साक्षरता का दर बढ़ाने के लिए। साक्षरता मिशन के बाद जो प्रयास किया गया उसे जाना गया सर्व शिक्षा अभियान के नाम से। इसका मुख्य उद्देश्य जो था वो पहली से लेके आठवीं तक के विद्यार्थियों की गुणवत्ता में सुधार लाना, उनमें कुछ ऐसे कौशल विकसित करना जिनको गतिविधियों के माध्यम से, खेल के माध्यम से उनको बहुत अच्छे से समझाया जा सके और उनमें ज्ञान का विकास किया जा सके। अगर हम बात करें माध्यमिक शिक्षा की, इसके अगले चरण की, तो यहाँ हमने देखा कि 1950-51 में देश में लगभग सात लाख चालीस हजार जो माध्यमिक स्कूल थे और बाद में उनकी इसमें जो विद्यार्थियों की संख्या थी वो थी 150 लाख के लगभग। और फिर धीरे धीरे 2011-12 में इन स्कूलों की संख्या जो है वो बढ़कर लगभग दो लाख बारह हजार हो गई। और अगर हम बात करें इनमें विद्यार्थियों की तो वो लगभग चार सौ बयासी लाख विद्यार्थी इसमें आ गए। और ग्रामीण क्षेत्र के विद्यार्थियों को बहुत अच्छी शिक्षा मुहैया कराई जा सके। कई बार ग्रामीण क्षेत्र के जो विद्यार्थी होते हैं वो काफ़ी प्रतिभाशाली होते हैं, लेकिन उनको सही जगह, सही विद्यालय वैसा नहीं मिल पाता है, तो उनकी प्रतिभा का विकास नहीं हो पाता है। तो ऐसे बच्चों को ध्यान में रखते हुए ग्रामीण क्षेत्रों में नवोदय विद्यालय की स्थापना की गई, जो कि माध्यमिक शिक्षा के क्षेत्र में काफ़ी सार्थक सिद्ध हुई। अब अगर हम बात करें नवोदय विद्यालयों की, तो देश में लगभग पाँच सौ पैंसठ नवोदय विद्यालय थे, जो कि बाद में धीरे-धीरे बढ़कर अब लगभग एक हज़ार छियासी से भी अधिक नवोदय विद्यालय हो चुके हैं। अब इस समय अगर हम व्यावसायिक शिक्षा की बात करें तो वहाँ पर तात्कालिक समय में बहुत ज़्यादा प्रगति व्यावसायिक शिक्षा के क्षेत्र में नहीं हो पाई थी। जिस तरह कक्षा पहली से आठवीं तक के विद्यार्थियों को गुणवत्तायुक्त शिक्षा प्रदान करने के लिए सर्व शिक्षा अभियान चलाया गया, और बिल्कुल उसी तरह कक्षा नौवीं और दसवीं के विद्यार्थियों को गुणवत्तायुक्त शिक्षा प्रदान करने के लिए राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान चलाया गया। और बाद में इन्हीं दोनों योजनाओं को जोड़कर जिससे कक्षा पहली से दसवीं तक के विद्यार्थियों का अच्छे से विकास हो सके, उनको गुणवत्तायुक्त शिक्षा प्रदान की जा सके, इस पूरे उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए समग्र शिक्षा योजना चलाई गई, जो कि वर्तमान में भी संचालित है। वही हमने देखा कि उच्च शिक्षा के क्षेत्र में जहाँ की स्वतंत्रता के समय बहुत ज़्यादा विकास नहीं था, वहीं स्वतंत्रता प्राप्ति के तुरंत बाद जब लोगों ने, सभी लोगों ने अनुभव किया कि उच्च शिक्षा भी देश के आर्थिक विकास के लिए और चहुमुखी विकास के लिए कहा जाए तो बहुत ज़रूरी है। तो उच्च शिक्षा पर भी विशेष बल दिया गया। और इसके अंतर्गत जहाँ पर स्वतंत्रता के समय अगर हम देखें तो बहुत ही कम विश्वविद्यालय थे और वर्तमान में अगर हम बात करें तो लगभग छः सौ पैंसठ से अधिक विश्वविद्यालय कार्य कर रहे हैं और महाविद्यालय जो कि इन विद्यालयों के अंतर्गत कार्य करते हैं उनकी संख्या लगभग पैंतीस हज़ार आठ सौ उनतीस के आसपास पहुंच गई है। वहीं इसके बारे में हम ये भी देखते हैं कि व्यावसायिक शिक्षा से संबंधित जो कॉलेज हैं जिनका विकास बहुत ज़्यादा नहीं हो पाया था, उनके महत्व को समझा गया, ये देखा गया कि वो कितने आवश्यक है बच्चों के लिए, तो व्यावसायिक शिक्षा की भी स्थापना व्यवस्था की गई और इससे संबंधित लगभग 11,315 के आसपास व्यावसायिक शिक्षा से संबंधित कॉलेज जो है, महाविद्यालय जो है, उनकी स्थापना की गई। साथ में ये भी देखा गया कि उच्च शिक्षा का जो मार्गदर्शन है और नियंत्रण है वो यूजीसी यूनाइटेड ग्रांट कमीशन के अंतर्गत किया जाएगा और उच्च शिक्षा की गुणवत्ता बनाए रखने, उसमें सुधार लाने के लिए जो भी संभव प्रयास है वो सरकार के द्वारा किए जाएंगे। अब उच्च शिक्षा के साथ साथ हमने देखा कि कई भागों में ये बढ़ती जाती है, तो बात अगर करें तकनीकी क्षेत्रों की, तो यहाँ पर उन्नीस सौ पचास इक्यावन के बाद जो तकनीकी विद्यालय, महाविद्यालय जो थे उनमें काफ़ी विकास करने का प्रयास किया गया। इंजीनियरिंग कॉलेज, टेक्निकल फील्ड से रिलेटेड जो कॉलेज थे उनकी संख्या में वृद्धि की गई और साथ ही साथ पॉलिटेक्निक कॉलेज की संख्या में भी वृद्धि की गई। इतना ही नहीं बल्कि पॉलिटेक्निक कॉलेज जो थे वो पुरुषों के जो कोएड थे वो तो थे, साथ में महिला पॉलिटेक्निक कॉलेज को अलग से खोला गया और साथ में उनकी संख्या में भी वृद्धि की गई। अब बात करें अगर हम तकनीकी शिक्षा की तो बहुत सारे अनुसंधान केंद्र में भी खोले गए। इन पर एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि भारतीय तकनीकी संस्थान, कृषि अनुसंधान संस्थान, भारतीय सांख्यिकीय संस्थान, राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला, इस तरह से कई जो टेक्निकल फील्ड में जो प्रयोगशाला अनुसंधान कार्य क्षेत्र जो स्थापित किए जा सकते थे वो उसके उस दिशा में सरकार ने व्यापक कदम उठाए। साथ में प्रौढ़ शिक्षा की भी व्यवस्था की गई। जब ये जाना गया कि जो देश के जो लोग हैं उनमें बहुत बड़ी आबादी एक ऐसी भी है जिनकी उम्र हो गई है अधिक और वो पढ़ना नहीं चाहते, लेकिन उन्होंने जब उन्हें पढ़ना चाहिए था तब उन्होंने किसी कारणवश शिक्षा ग्रहण नहीं कर पाई। तो अब क्योंकि उनको भी शिक्षित किया जाना, कम से कम अक्षर ज्ञान होना, कम से कम अपने जो उनकी आवश्यकताएं हैं उनको समझ पाना, इतना पूर्ति तो उनकी की जा सके। तो इन सब संकल्पनाओं को ध्यान में रखकर प्रौढ़ शिक्षा की व्यवस्था की गई, यानी बुजुर्गों की शिक्षा की व्यवस्था की गई। तो इसमें अगर हमने एक नज़र डालें तो देखते हैं कि इसके लिए 1988 में राष्ट्रीय साक्षरता मिशन के अंतर्गत इसकी स्थापना की गई। उसमें महिला शिक्षा परिषद की भी स्थापना की गई थी। महिलाएं, जो प्रौढ़ महिलाएं हैं, उनकी शिक्षा के लिए भी अलग से व्यवस्था की गई और उनकी शिक्षा की भी व्यवस्था की गई। तो ये कुछ ऐसी योजनाएं थी जिन्होंने देश में साक्षरता के प्रतिशत को बढ़ाने में भी प्रयास किया। अब अगर हम बात करें कि शिक्षा के क्षेत्र में चुनौतियां कौन-कौन सी है, बहुत आसानी से हम बोल देते हैं कि हमने प्रौढ़ शिक्षा केंद्र बनाए, लोगों को हमने शिक्षित किया, या बहुत सारे महाविद्यालय बनाए गए, उच्च शिक्षा में प्रयास किया गया, प्रारंभिक विद्यालयों के लिए कार्य किया गया, लेकिन कहीं ना कहीं जब ये कार्य किए जाते हैं तो उनमें बहुत सारी चुनौतियाँ रहती हैं। कौन-कौन सी चुनौतियाँ हमारे सामने आई? तो सबसे पहली बात तो व्यय इन पे बहुत होता है। हमने देखा कि शिक्षा, स्वास्थ्य, ये कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर सरकार को आ, इनको हम बिजनेस पर्पस से नहीं देखते, इनको हम ज्ञान देना है इस पर्पस से सोचते हैं। यहाँ पर किसी प्रकार का कोई रिटर्न या किसी प्रकार के किसी आउटपुट की अपेक्षा नहीं की जाती। तो ये ऐसे क्षेत्र है जहाँ पर सिर्फ व्यय होता है और काफ़ी बड़ी मात्रा में व्यय होता है। तो पूंजी की एक जो समस्या है, एक चुनौती के रूप में हमारे सामने आती है। दूसरी जो समस्या है वो ये है कि पक्षपात कई जगह अभी भी देखा गया है कि लड़के और लड़कियों को पढ़ाते समय जो पेरेंट्स जो है, उनके अभिभावक जो हैं, वो लिंग भेद करते हैं। लड़के को किसी अच्छे स्कूल में पढ़ाना है, इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ाना है, लड़की को जहाँ पे भी आसपास स्कूल है, बहुत सभी के लिए ये मान्य नहीं है, लेकिन बहुत सारे लोग अभी भी ऐसे हैं जिनकी लिंग भेद वाली मानसिकताएं शिक्षा को लेकर अभी भी बनी हुई हैं। तीसरी जो चुनौती आती है वो है शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में शिक्षा से संबंधित जो सुविधाएं हैं उनमें काफ़ी अंतर है। चाहे हम सार्वजनिक क्षेत्र में शिक्षा की बात करें या निजी क्षेत्र में शिक्षा की बात करें, अभी भी शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में जो शिक्षा की जो सुविधाएं हैं, स्कूल की जो सुविधाएं हैं, उनमें काफ़ी अंतर देखने को मिलता है। साथ में हम देखते हैं कि निर्धनता जो है, गरीबी जो है, वो बहुत बड़ा एक फैक्टर है, बहुत एक महत्वपूर्ण रोल अदा करती है साक्षरता या निरक्षरता के संबंध में। बहुत सारे अभी भी लोग ऐसे हैं जो निर्धनता के कारण, गरीबी के कारण पढ़ाई को पूरा नहीं कर पाते, बीच में छोड़ देते हैं, या कई बार वो पढ़ना भी चाहते हैं तो उनके घर की स्थिति ऐसे रहती है कि मजबूरन बच्चों को भी नौकरी करने जाना पड़ता है। तो ये भी एक बहुत बड़ी चुनौती के रूप में हमारे सामने उभरता है कि कैसे हम उनकी समस्याओं का समाधान करें, कैसे उन बच्चों को स्कूल तक लाया जाए। साथ में एक चुनौती हम देखते हैं कि हमारी जो शिक्षा व्यवस्था है वो कहीं ना कहीं सैद्धांतिक पहलू की ओर ज़्यादा बल देती है। एक विद्यार्थी जो बहुत अच्छी डिग्री लेकर बाहर निकलता है, चाहे वो इंजीनियरिंग की हो, चाहे वो एमबीए की हो, वो सिर्फ सैद्धांतिक रूप से पढ़ता है। व्यवहारिक जो शिक्षा है, जहां उसको रोजगार परक जो शिक्षा है, जहां उसको विद्यालय से निकलते साथ ही रोजगार मिल जाना चाहिए, या उसके हाथ में कुछ ऐसे कौशल होने चाहिए कि वो खुद से अपना कुछ कार्य कर सके, तो इन सब बातों का कहीं ना कहीं अभी भी शिक्षा व्यवस्था में अभाव पाया गया है।
तो आपने इस पूरे अध्याय में देखा कि किस प्रकार मानव पूंजी निर्माण के अंतर्गत पूंजी के जैसे ही महत्वपूर्ण जो है वो मानव को बनाने का प्रयास किया जाता है, यानी कि मानव का निर्माण इस तरह से कर दिया जाए कि अब, यानी कि अब वो पूंजी की तरह उत्पादन में अपना एक महत्वपूर्ण रोल अदा कर सके।